Hello everyone, my name is Meet and you are watching Technical Government Job All Over India YouTube channel. आज की वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है क्योंकि आज हम बात करने वाले हैं FOOD DEPARTMENT की आई हुई लेटेस्ट जॉब वैकेंसीज के बारे में, जहां पर आप इंडिया में किसी, किसी भी सिटी, स्टेट, डिस्ट्रिक्ट, टाउन के रहने वाले हैं, आप इन अपडेट के लिए एलिजिबल हैं और अप्लाई कर सकते हैं। कैसे अप्लाई करना है, क्या क्या एलिजिबिलिटी रहने वाली है, हर एक चीज़ को हम यहाँ पे डिटेल में कवर करने वाले हैं। तो आपने वीडियो को स्टार्टिंग से एंड तक ज़रूर देखना है। सबसे इंपॉर्टेंट बात, ये जो वैकेंसीज रिलीज़ की गई हैं डायरेक्टली FOOD DEPARTMENT की तरफ से, ये आपकी परमानेंटली गवर्नमेंट जॉब रहने वाली है, जहां पे हर एक क्वालिफिकेशन के अकॉर्डिंगली वैकेंसीज रिलीज कर दी गई हैं। तो यहाँ पे हर क्वालिफिकेशन के अकॉर्डिंगली वैकेंसीज रिलीज की गई हैं। टेंथ पास की अलग है, ट्वेल्थ पास की अलग है, एनी ग्रेजुएट की अलग है, पोस्ट ग्रेजुएट की अलग वैकेंसीज आई हुई है। तो हर एक वैकेंसीज का डिटेल में कवर करने वाले हैं, कौन सी पोस्ट के लिए क्या एलिजिबिलिटी है, क्या रिक्वायरमेंट्स है, क्या सैलरी आपकी रहने वाली है। वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं, इसी तरह से चाहते हैं हर एक अपडेट आप तक टाइम पर पहुंच जाए, तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक करना, ताकि हर एक अपडेट आप तक टाइम पर पहुंच जाए। बाकी इस अपडेट के अलावा और भी बहुत सारे डिपार्टमेंट हैं जिनकी वैकेंसीज आउट हो चुकी हैं। आप अपने क्वालिफिकेशन, सिटी या फिर डिस्ट्रिक्ट के अकॉर्डिंगली हमारी ऑफिशियल वेबसाइट www.clori.com पर विजिट करके इन्फॉर्मेशन लेकर अप्लाई कर सकते हैं। लिंक वेबसाइट का डिस्क्रिप्शन में आपको दिया गया है, आप देख भी पा रहे हैं। अगर आप इसको गूगल पे टाइप करेंगे ना तो आपके लिए ये बेनिफिशियल होगा। अगर आप इसको गूगल पे टाइप करेंगे, सीधा आपको अपने लोकेशन वाइज, सीधा आपको अपने कैटेगरी वाइज वैकेंसीज देखने को मिल जाएगी, इवन क्वालिफिकेशन वाइज। तो आप गूगल पे ज़रूर से टाइप करना clori.com, आपको सारी वैकेंसीज वहाँ पे नजर आ जाएंगी। चलिए ज़्यादा टाइम लेते हुए FOOD DEPARTMENT की आई हुई लेटेस्ट जॉब वैकेंसीज के बारे में बात करते हैं। सबसे पहले वीडियो को एक प्यारा सा लाइक ज़रूर करना, आपका एक लाइक मोटिवेट करता है आपके लिए नए नए अपडेट लेकर आने का। तो जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया, हर क्वालिफिकेशन के अकॉर्डिंगली वैकेंसीज आई हुई है। टाइप ऑफ जॉब की बात करें तो ये आपकी परमानेंटली गवर्नमेंट जॉब रहने वाली है। अप्लाई मोड की बात करें, ऑनलाइन ही अप्लाई करना है और अप्लाई कैसे करना है वो भी आगे मैं आपको यहाँ पर बताऊंगी, स्टेप बाय स्टेप कैसे अप्लाई करना है, क्योंकि यहाँ पे कोई लोकेशन का बैरियर नहीं है। आप इंडिया में किसी भी सिटी, स्टेट, डिस्ट्रिक्ट, टाउन के रहने वाले हैं, आप इन अपडेट के लिए एलिजिबल हैं और इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। वैकेंसीज काफ़ी टाइप की यहाँ पर आउट की गई है। तो ये जो वैकेंसीज आउट की गई है FOOD DEPARTMENT की तरफ से डायरेक्टली आई हुई है। यहाँ पे अगर हम वैकेंसीज की बात करें तो सबसे पहले जो पोस्ट है इसमें डिस्ट्रिक्ट सर्वेयर के लिए आउट हुई है। सेकंड पोस्ट की बात करें तो यहाँ पर एरिया सर्वेयर के लिए वैकेंसीज है, ब्लॉक सर्वेयर की है, असिस्टेंट स्टोर मैनेजर की वैकेंसीज है, डेटा एंट्री ऑपरेटर की है और पीएन की वैकेंसीज आउट हुई है। एज अ फ्रेशर आपके इसमें हायरिंग होने वाली है, तो इसके लिए अप्लाई आपको जरूर से करना होगा।
नेक्स्ट अगर हम यहाँ पे बात करें नंबर ऑफ वैकेंसीज की पोस्ट वाइज, तो सबसे पहले जो पोस्ट है डिस्ट्रिक्ट सर्वेयर के लिए 38 वैकेंसीज आउट हुई है, एरिया सर्वेयर के लिए 9 है, ब्लॉक सर्वेयर के लिए बहुत सारे कैंडिडेट आप में से डेफिनेटली अप्लाई करने वाले हैं क्योंकि इसमें नंबर ऑफ वैकेंसीज भी ज़्यादा है और बहुत सारे कैंडिडेट आप में से इसके लिए एलिजिबल भी रहने वाले हैं। 190 वैकेंसीज है इसके लिए। उसके बाद असिस्टेंट स्टोर, स्टोर मैनेजर के लिए 15 है, डेटा एंट्री ऑपरेटर के लिए 10 है और पीएन के लिए 15 वैकेंसीज आउट हुई है। तो इसके लिए बात करें अप्लाई मोड ऑनलाइन है, स्टार्ट हो चुका है अप्लाई करना। नेक्स्ट बताऊंगी कैसे आपको अप्लाई करना होगा। नेक्स्ट इसमें अगर हम सैलरी की बात करें तो इसमें ओवरऑल सैलरी की भी अगर मैं बात करूँ तो स्टार्टिंग आपकी यहाँ पर 18,500 से है और मैक्सिमम की बात करूँ 52,500 इन हैंड आपकी सैलरी रहने वाली है। ये इन्होंने पोस्ट वाइज मेंशन की हुई है, आप पोस्ट वाइज अपने अकॉर्डिंगली चेक कर लेना, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे मिनिमम मैंने आपको बताई है, मैक्सिमम भी बताई है, तो उसके अकॉर्डिंगली आपकी इसमें रहने वाली है। नेक्स्ट अगर बात करें पोस्ट वाइज एलिजिबिलिटी की, तो सबसे पहले इसमें जो पोस्ट है वो पीएन की है, जिसमें टेंथ पास एलिजिबल है, अप्लाई कर सकते हैं। इवन ट्वेल्थ एलिजिबल है अगर वो चाहते हैं अप्लाई करना then. उसके बाद नेक्स्ट पोस्ट की बात करें तो ब्लॉक सर्वेयर के लिए ट्वेल्थ पास एलिजिबल है। नेक्स्ट बात करें असिस्टेंट स्टोर मैनेजर के लिए ट्वेल्थ पास है। डेटा एंट्री ऑपरेटर के लिए ट्वेल्थ पास एलिजिबल है। अगर डेटा एंट्री ऑपरेटर के लिए ग्रेजुएट भी चाहते हैं वो भी अप्लाई इसके लिए कर सकते हैं, कोई बाउंडेशन नहीं है। उसके बाद नेक्स्ट अगर पोस्ट की बात करें डिस्ट्रिक्ट सर्वेयर के लिए या फिर एरिया सर्वेयर के लिए, इसके लिए आपने ग्रेजुएशन की हुई है किसी भी डिसिप्लिन में, आर्ट, साइंस, कॉमर्स, किसी भी मतलब किसी भी डिसिप्लिन में आप एलिजिबल हैं और इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। एज लिमिट की बात करें मिनिमम 18, मैक्सिमम 40 है, आप अप्लाई कर सकते हैं। और इसके साथ रिलैक्सेशन जो है वो एप्लीकेबल है, जो कि आपका रिजर्व के लिए रहेगा, ओबीसी के लिए 3 साल का, एससी एसटी का 5 साल का एंड अदर्स के लिए एज पर नॉर्म्स रिलैक्सेशन भी यहाँ पर एप्लीकेबल है। चेक करके अप्लाई जरूर से आप कर लेना। उसके बाद यहाँ पे अगर हम एप्लीकेशन फ़ी की बात करें तो अलग अलग कैटेगरी वाइज यहाँ पे एप्लीकेशन फ़ी रहने वाली है, जिसमें आपकी स्टार्टिंग 350 से 600 तक आपकी रहने वाली है। चेक करके आप कर लेना, ठीक है। उसके बाद अगर सिलेक्शन प्रोसीजर की बात करें, मैंने आपको थंबनेल में भी मेंशन किया कि कोई इंटरव्यू यहाँ पर नहीं होने वाली है, तो यहाँ पे क्लियरली डिस्क्राइब किया हुआ है आपकी जो सिलेक्शन है आपका पहले इसमें रिटन एग्जाम होने वाला है। तो इसमें जो चांसेस है सीबीटी के ही है, मतलब ऑनलाइन ही आपका एग्जाम होने वाला है, कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम आपका इसमें होने वाला है। उसके बाद आपकी सीधा यहाँ पे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होने वाली है। अगर आप रिटन एग्जाम अपना क्वालिफाई कर लेते हैं, आपको इनवाइट किया जाएगा डायरेक्टली डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए, सब कुछ ओके रहता है। उसके बाद आपकी इसमें सिलेक्शन एंड ज्वाइनिंग होने वाली है। नेक्स्ट अगर बात करें अब इसके लिए अप्लाई कैसे करना है, सबसे इंपॉर्टेंट बात, तो मैंने आपको इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, क्लिक करेंगे नया पेज ओपन होगा। लास्ट में आपको देखने को मिल जाते हैं रिक्वायर्ड लिंक, जिसमें पहला लिंक आपको मिल जाता है अप्लाई ऑनलाइन का, सेकंड आपको मिल जाता है ऑफिशियल नोटिफिकेशन का। अप्लाई ऑनलाइन वाले लिंक पर क्लिक करेंगे, नया पेज ओपन हो जाएगा। लेफ्ट साइड में आप वहाँ पे देख पाएंगे आपको यहाँ पर लॉगिन करने के लिए बोलेगा यूज़र नेम पासवर्ड मेंशन करके, बट आप कैसे कर पाएंगे अगर आपने पहले रजिस्टर ही नहीं किया है। तो सबसे पहले आपको सेल्फ रजिस्टर करना है, मतलब अपने आप को पहले रजिस्टर करना है, अपनी रिक्वायर्ड डिटेल्स को फिल करके जो जो डिटेल्स मांग रहा है। उसके बाद यूज़र नेम पासवर्ड मेंशन करके आप लॉगिन होकर अप्लाई कर सकते हैं। आपका नेम मेंशन करना है, कॉन्टैक्ट नंबर, क्वालिफिकेशन क्या है, कब पास आउट किया, कहाँ से पास आउट किया, अदर रिक्वायर्ड इन्फॉर्मेशन फिल करके सबमिट करके आप इसके लिए अप्लाई करना, ठीक है। उसके बाद आपको फ़ी पेमेंट की ऑप्शन आएगी जो कि हर कैटेगरी के लिए है, अलग अलग फ़ी आपकी रहने वाली है, जो मैंने आपको ओवरऑल बताई है। कैटेगरी वाइज आप चेक करके अप्लाई इसके लिए कर सकते हैं। जैसे फ़ी पेमेंट हो जाएगी आपकी, उसके बाद आपको प्रिंट आउट लेकर रख लेना फ्यूचर रेफरेंस के लिए, ठीक है। वैसे आपके पास डिपार्टमेंट की तरफ से डायरेक्टली कंफर्मेशन भी आने वाली है, तो उसी तरीके से अप्लाई करना है, कोई अदर मोड अप्लाई करने का नहीं है। बाकी कोई भी आपका क्वेश्चन है किसी भी रिक्रूटमेंट को लेकर कमेंट ज़रूर करना। चैनल पर पहली बार आए हैं सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करना। चलिए आज के लिए इतना ही, अब हम नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे। Thanks for watching.